नमस्कार, Radhe Krishna. RPSC first grade भर्ती 2022 में जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको बधाइयाँ। अब आगे की प्रोसेस क्या रहेगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट और कौन-कौन से फॉर्म चाहिए वो जानेंगे। एक ऑफलाइन फॉर्म भी भरना है, ये आरपीएससी की वेबसाइट पे उपलब्ध भी है। आप इसे टेलीग्राम expert study guru से ले भी सकते हैं। इसके अंदर आपको पचास रुपये का पोस्टल ऑर्डर भी साथ में लगाना है और ये आपको भर के साथ में लेके जाना है। इससे भरने से संबंधित सभी डिटेल यहाँ दे रखी है। साथ में कुल चार प्रपत्र, प्रपत्र एक, दो, तीन, चार इसमें दिए गए हैं, आपको भरने हैं। इसमें आपका रोल नंबर, आवेदन पत्र क्रमांक जो आपने फॉर्म भरा था, मेरिट क्रमांक, पोस्टल ऑर्डर जो आप लेके आए उसका नंबर डालना है, विज्ञापन संख्या, ये आपको रिक्रूटमेंट इसकी जो भर्ती आई थी उसमें मिल जाएगा, पद कोड और क्रम संख्या, विभाग का नाम भी और पद का नाम, पद जो आपका फर्स्ट ग्रेड है, व्याख्याता। इस प्रकार टोटल कॉलम आप इसमें भर लेंगे। ये था प्रपत्र एक। उसके बाद बारी आती है प्रपत्र दो की। नंबर एक अंक पत्र, यानी आपकी मार्कशीट जो भी सेकेंडरी की वो जारी कब हुई तो वो दिनांक लगानी है। नेक्स्ट में लगाना है कि आपके संलग्न जो संख्या है उसमें प्रपत्र यानी कि मार्कशीट की कॉपी एक है, दो है, कितनी है वो यहाँ लगानी है। और लास्ट में यहाँ आपको इनकी संख्या भी देनी है कि कितने टोटल आई हैं, काउंट कर दीजिएगा। उसके बाद बारी आती है प्रपत्र तीन की और उसके बाद प्रपत्र चार। इस प्रकार कुल चार प्रपत्र इसमें दिए गए हैं और ये आपको भरने हैं। और उसके बाद ये नीचे का फॉर्म दे रखा है, ये पुलिस डिपार्टमेंट के काम में आएगा, लेकिन आपको ये भी भरना है, ब्लॉक कैपिटल लेटर में भरना है। तो अब बढ़ते हैं आगे। Scrutiny Form आपकी काउंसलिंग से सात दिन पहले ऑनलाइन लिंक जारी होगा आपके एस एस ओ I D में, जहां आपने फॉर्म भरा था रिक्रूटमेंट पोर्टल में। जो आपको भरना है उसका प्रिंट भी निकालना है, फीस रिसिप्ट उसकी एक रिसिप्ट भी आएगी, वो भी आपको साथ में रखनी है। एप्लीकेशन फॉर्म, इस भर्ती के लिए जो फॉर्म भरा था वो चाहिए। उसके साथ एग्जाम एडमिट कार्ड, उसकी भी आवश्यकता रहेगी। उसके बाद दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन, इनकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट और डिग्री वो भी चाहिए। उसके बाद आपकी बीएड की मार्कशीट और उसकी डिग्री और एमए की मार्कशीट और एमए की डिग्री वो भी आपको आवश्यक रूप से चाहिए। इसके बाद मूल निवास जाति प्रमाण पत्र जो वैध हो, विवाह प्रमाण पत्र यदि शादी हो चुकी हो, शपथ पत्र जो आगे दे रखा है वो, विशेष मूल निवास प्रमाण पत्र जैसे डीएसपी एरिया का कोई है तो वो। इसके बाद चरित्र प्रमाण पत्र आपकी लास्ट जो डिग्री थी, जो रेगुलर डिग्री थी जैसे बीएड है उसका चाहिए। उसके बाद चरित्र प्रमाण पत्र दो फर्स्ट ग्रेड अधिकारियों द्वारा। उसके बाद अन्य प्रमाण पत्र जो इनमें लागू होता हो। अगर आपने पहले किसी और सर्विस में ज्वाइन कर रखा था तो वहाँ से भी अनुसूची की आवश्यकता पड़ेगी। इसके बाद आईडी कार्ड जैसे कि आधार कार्ड है वो आपका वो भी चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपको चाहिए। इसके अलावा कोई आपका सवाल रहता है, कोई समस्या रहती है और कुछ छूट गया हो तो आप एसएमएस कर सकते हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।